इस वीडियो में हम आपको Transport Allowance यानी कि टीपीटीएल से संबंधित जानकारी देंगे। आइए देखते हैं कि Transport Allowance यानी कि टीपीटीएल से संबंधित गवर्नमेंट ऑर्डर्स क्या-क्या हैं। देखिए, यहाँ पर एक लेटर आपको दिखाया जा रहा है, Government of INdia Ministry of Defence का लेटर है 15 सितंबर 2017 का, जिसमें सब्जेक्ट है grant of Transport Allowance to service officers and persons below officer rank. यानी कि इसमें आपको रेट दिया गया है कि आप किस रेट के लिए इंटाइटल रहेंगे जब आपको Transport Allowance दिया जाएगा, और क्लास ऑफ सिटी या हायर क्लास ऑफ सिटी के बारे में भी बताया जा रहा है कि कौन-कौन सी सिटी है जिनमें आपको हायर रेट दिया जाएगा। इसके बारे में हम आपको विस्तृत जानकारी नीचे देंगे। टीपीटीएल एलिजिबिलिटी, यहाँ पे आपको टीपीटीएल लेने के लिए कौन-कौन सी कंडीशन है, जिस किन कंडीशंस में आपको टीपीटीएल दिया जाएगा वो यहाँ बताई जा रही है। The PBOR is not provided with government transport, यानी कि जब आपको कोई गवर्नमेंट ट्रांसपोर्ट नहीं मिलेगा तब आप टीपीटीएल ले सकते हैं। अगर आपको गवर्नमेंट ट्रांसपोर्ट दिया जा रहा है तो आपको टीपीटीएल नहीं मिलेगा। PBOR is not absent from duty और training for more than 30 days. देखिए, यहाँ पर अगर आप 30 दिन से ज़्यादा छुट्टी पर होते हैं तो आपको टीपीटीएल नहीं दिया जाएगा। पर ये 30 दिन आपका एक कैलेंडर मंथ होता है, यानी कि पूरे एक महीने में अगर आप 30 दिन नहीं होते हैं ऑफिस में ड्यूटी पर तो आपको, या फिर किसी ट्रेनिंग में होते हैं तो आपको टीपीटीएल नहीं दिया जाएगा। लेकिन अगर उस पूरे कैलेंडर मंथ में आप एक दिन भी प्रेजेंट होते हैं अपने ड्यूटी प्लेस पे तो आपको टीपीटीएल दिया जाएगा। इस तरह PBOR serving in field and modified field area, अगर आप फील्ड में पोस्टेड हैं या मॉडिफाइड फील्ड एरिया में हैं तो आपको टीपीटीएल दिया जाएगा, प्रोवाइडेड जो कंडीशन दी गई है। कंडीशन ये कि आपको वहां पर गवर्नमेंट ट्रांसपोर्ट नहीं दिया गया है। अगर वहां पे आपको गवर्नमेंट ट्रांसपोर्ट दिया जा रहा है, प्रोवाइड कराया जा रहा है, तो आपको वहां पर भी टीपीटीएल आपका सीज हो जाएगा, वहां आपको टीपीटीएल नहीं मिलेगा। टीपीटीएल की कुछ और भी कंडीशन है जिसमें टीपीटीएल आपका स्टॉप हो जाता है, मिलना बंद हो जाता है, सीज हो जाता है। वो इस तरह है, to those service personnel who have been provided with the facility of government transport. मतलब वो तो हमने आपको ऊपर बता ही दिया है कि गवर्नमेंट ट्रांसपोर्ट अगर है तो आपको टीपीटीएल नहीं मिलेगा। दूसरी कंडीशन है ड्यूरिंग लीव, लीव पीरियड में भी आपको टीपीटीएल नहीं मिलता अगर 30 डेज एंड अबव आपकी छुट्टी होती है। मतलब एक कैलेंडर मंथ में अगर आप एक पूरा महीना नहीं प्रेजेंट है तो आपको टीपीटीएल नहीं दिया जाएगा।
ड्यूरिंग टूर, अगर आप टूर पे कहीं हैं या ट्रेनिंग पर गई हैं ड्यूरिंग ट्रेनिंग, तो भी आपको टीपीटीएल नहीं मिलेगा। कंडीशन वही रहेगी कैलेंडर मंथ की कि अगर पूरा कैलेंडर मंथ आप नहीं रहेंगे तो आपको टीपीटीएल आपको नहीं मिलेगा। लेकिन अगर उस पूरे कैलेंडर मंथ में आप एक या दो दिन हैं तो आपका टीपीटीएल आपको मिलता रहेगा। ड्यूरिंग डेपुटेशन अब्रॉड, अगर आप कहीं विदेश यात्रा में डेपुटेशन पर हैं विदेश में, तो भी आपको टीपीटीएल नहीं दिया जाएगा। Transport Allowance से संबंधित कुछ और जानकारी इस तरह से है कि Transport Allowance जो पीबीआर को दिया जाता है, अगर वो ब्लाइंड हैं या फिर ऑर्थोपेडिकली हैंडीकैप्ड हैं तो उन्हें डबल रेट दिया जाएगा टीपीटीएल का, यानी कि टीपीटीएच उनको मिलेगा जो ब्लाइंड और ऑर्थोपेडिकली हैंडीकैप्ड है। इसी तरह अगर कोई फिजिकली हैंडीकैप्ड पर्सन, अगर उनको गवर्नमेंट अकोमोडेशन प्रोवाइड किया गया है विद इन वन किलोमीटर के रेंज में उनके प्लेस ऑफ ड्यूटी से, या फिर वो जहाँ पर उनका प्लेस है, वर्क प्लेस है और वहीं उनका रेसिडेंस है सेम कैंपस में, तो उनको टीपीटीएच नहीं मिलेगा। वहाँ पर उनको नॉर्मल रेट का जो टीपीटीएल है वही उनको दिया जाएगा। रेट्स ऑफ टीपीटीएल, यहाँ पर हम आपको बताएंगे कि कौन-कौन से रेट्स हैं जो टीपीटीएल आपको दिया जाएगा, उसके लिए क्या रेट प्रोवाइड किए गए हैं गवर्नमेंट के द्वारा। पे लेवल अगर PBORS का है थ्री टू एट, तो आपको अगर आप हायर सिटी में हैं, जो सिटीज़ आपकी एनेक्सर ए में बताई गई हैं गवर्नमेंट ऑर्डर के, वो हायर सिटीज़ हैं। अगर वो हायर सिटी में पोस्टेड हैं तो आपको छत्तीस सौ रुपये प्लस उसके ऊपर जो डीए है वो दिया जाएगा। इसी तरह अगर आप अदर सिटी में हैं, यानी कि हायर सिटी को छोड़ के किसी और सिटी में हैं जो एनेक्सर ए में नहीं है, तो आपको एटीन हंड्रेड रुपीज़ प्लस डीए दिया जाएगा। इसी तरह अगर nine and above, pay level nine and above है तो हायर क्लास सिटी के लिए सेवेंटी टू हंड्रेड रुपीज़ उसके ऊपर डीए दिया जाएगा, और अगर अदर सिटी में है तो छत्तीस सौ रुपये और उसके ऊपर डीए देने का प्रावधान रखा गया है।